नमस्कार दोस्तों, आज के नए वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि कुछ शब्दों में जो बारीक अंतर रहते हैं उनका किस तरह से महत्व होता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए, एक शब्द होता है चेतन मन और दूसरा होता है अवचेतन मन। इन दोनों में क्या अंतर होता है? देखिए, हम लोग किसी की बात सुनते हैं या वार्तालाप करते हैं या कहीं जा रहे होते हैं और जब तक हमारा जो मन होता है वो एक ही जगह पर रहता है या किसी विशेष को हम कंसंट्रेट करते हैं, उसको चेतन मन बोलते हैं। लेकिन अवचेतन मन वो होता है जैसे हम मोटरसाइकिल चला रहे हैं या कुछ चला रहे हैं या कुछ भी काम कर रहे हैं और ध्यान कहीं और है, तो सोचिए उस समय किसके मार्फत हम काम कर रहे होते हैं। वो अवचेतन मन होता है जो हमें अपने कामों को करने की शक्ति प्रदान करता है। कई बार आपने देखा होगा कि ड्राइवर गाड़ी चलाता रहता है और बातचीत भी वो करते रहते हैं, तो ये अवचेतन मन होता है जो कि उस समय कार्य करता है। तो ये छोटा सा अंतर था। दूसरा ये है, शब्द होता है पूजा और अर्चना। अब ये देखिए, दोनों में बहुत ही छोटा सा अंतर है। पूजा उसे कहते हैं जैसे हम ईश्वर की पूजा करते हैं और अपने हृदय से करते हैं, बिल्कुल मन लगा कर करते हैं, ईश्वर में ध्यान लगाते हैं, तो उसे हम पूजा कहते हैं। लेकिन जैसे ही उसमें अर्चना शब्द जुड़ गया, यानी हम पूजा करते समय फूल ले लिया, अगरबत्ती ले लिया या फिर दीपक आपने जलाया, और इन सब चीज़ों को सम्मिलित रूप से जब हम ईश्वर की आराधना करते हैं उसे पूजा अर्चना कहा जाता है। यानी मन लगाकर हम यदि पूजा करते हैं और साथ में अगरबत्ती हुआ और दिया हुआ उसको भी दिखाते हैं तो इसे पूजा अर्चना कहा जाता है। एक अंतर होता है शिक्षा और दीक्षा। देखिए, शिक्षा तो हम लोग जो भी नई बात सीखते हैं या सीखने का प्रयास करते हैं तो हम शिक्षित होते हैं, लेकिन दीक्षा क्या होती है? दीक्षा वो होती है कि कहते हैं कि शिक्षा जो है हमारे चेतन मन पर असर डालता है, प्रभाव डालता है, लेकिन दीक्षा जब यदि आदमी ले लेता है तो उसके अवचेतन मन पर प्रभाव दीक्षा के माध्यम से पड़ता है। देखिए, महाभारत के एक पात्र हैं दुर्योधन, उनसे भगवान कृष्ण ने पूछा था कि क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता तुम्हें पांडवों को पाँच ग्राम दे देना चाहिए? तो दुर्योधन ने उत्तर दिया था कि आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, ये बात बिल्कुल सही है, वो पांच गांव नहीं और भी कई राज्यों के अधिकारी हैं, परंतु क्या करूं, धर्म में मेरी रीति नहीं है, धार्मिक आचरण करने की मेरी वृत्ति नहीं है। कई बार होता है हम लोग जानते हैं कि गलत क्या है, लेकिन फिर भी उसे करने के लिए बाध्य होते हैं, क्योंकि हमारा स्वभाव जो होता है वो धर्म युक्त नहीं बन पाता।
तो दुर्योधन का यही कहना था कि मैं जानता सब कुछ हूँ पर मैं कर नहीं पाता हूँ। तो हमारे जीवन में भी कई लोग ऐसे रहते हैं जो समझते हैं पर कुछ कर नहीं पाते हैं। तो ये जो दीक्षा होती है वो अवचेतन मन पर प्रभाव डालती है, यानी हमारे उस मन पर हमारी जो वृत्ति है, जो सत्कर्मों में लगने वाली वृत्ति नहीं है, या अच्छे कर्मों की ओर हम आना तो चाहते हैं लेकिन आ नहीं पाते हैं, तो ये जो आंतरिक वृत्ति है ये जब दीक्षा हमें मिलती है तो वो उससे दूर होती है। अब देखिए, आप पूजा पाठ व्यक्ति करता है या जिस भी धर्म में हम हों और उस अनुसार आचरण करते हैं, ईश्वर की आराधना करते हैं, तो ईश्वर हमारे जो अवचेतन मन है, जिसके कारण हम जानते हुए भी चीज़ों को सही नहीं कर पाते हैं, उसको ठीक करता है, उसको दुरुस्त करता है। यानी भगवान इन चीज़ों का ध्यान रखता है और हमारी वृत्ति कुछ समय पहले यदि इन्हीं चीज़ों में नहीं थी तो वो होने लगती है। तो इसलिए सभी को पूजा अर्चना करनी चाहिए। तो ये छोटे से कुछ अंतर थे। और शिक्षा दीक्षा में क्या फ़र्क होता है और अवचेतन मन और चेतन मन क्या होता है और पूजा अर्चना क्या कुछ होती है। तो ये एक छोटा सा प्रयास था समझाने का कि हम लोगों के अंदर यदि आ, किसी काम को करने की वृत्ति नहीं है और वो अच्छा काम है या उससे किसी का फ़ायदा होता है, हमारा खुद का भी उत्थान होता है या हम आगे बढ़ते हैं, तो हमें निरंतर ईश्वर की आराधना करना चाहिए, जिससे हमारा जो अवचेतन मन है वो भी, हमारी जो वृत्ति है वो सत्कर्मों में हो, अच्छे कर्मों में हो। तो ये कुछ अंतर था। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और देखिए, पूजा करना बहुत अच्छी चीज़ होती है। हमारा अवचेतन मन और हमारा आज और कल दोनों सुधरता है। यहाँ तक कि ये जन्म और अगला जन्म और कई जन्म हमारे पूजा करने से, ईश्वर की आराधना करने से सुधरते हैं, ठीक होते हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा? पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।